हेलो गाइस, आपका आज के वीडियो में स्वागत है। आज हम देखेंगे कि पाइथन में हम इनपुट कैसे लेते हैं, यूज़र से इनपुट कैसे लेते हैं। तो उसके लिए हमारे पास एक फंक्शन होता है इनपुट नाम का और ब्रैकेट। चलिए देखते हैं इस फंक्शन के थ्रू हम इनपुट कैसे ले सकते हैं। सबसे पहले हमें एक वेरिएबल डिक्लेयर करना पड़ेगा जो जो भी हम वैल्यू इनपुट में लेंगे ना उसको स्टोर कराएगा। मानिए हमें नेम को इनपुट में लेना है, मैं यहाँ पे आपके लिए फॉन्ट साइज ज़रूर बढ़ा देता हूँ, ठीक है। तो हमें यूज़र से इनपुट लेना है नेम, तो नेम इनपुट और ब्रैकेट हम क्लोज कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे मैं नेम पास कर देता हूँ, जैसे कि हमारा नाम pepcoding, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने pepcoding पास कर दिया। अब इसको print कराते हैं, print नेम, ठीक है। अब इसको रन करके देखते हैं, तो जैसे कि आप देख रहे हैं pepcoding print हो गया। चलिए, ये हमारा स्ट्रिंग टाइप ऑफ इनपुट था तो वर्क कर गया। अगर हमें इंटीजर टाइप इनपुट लेना है, अगर हमें इंटीजर, मानो हमें मार्क्स इनपुट कराने हैं कि मार्क्स कितने हैं, मार्क्स इनपुट कराने हैं, तो अगर आप ऐसे इनपुट करा देंगे ना मार्क्स सिर्फ ऐसे, तो क्या होगा, जो पाइथन है वो उसको स्ट्रिंग वैल्यू समझेगा। पाइथन डिफ़ॉल्ट इनपुट स्ट्रिंग समझेगा, तो हमें उसको टाइप कास्ट करना पड़ेगा। तो हम टाइप कास्ट कैसे करेंगे, यहाँ पे ही हम इनपुट ले रहे हैं ना, तो यहाँ पे हम इंटीजर बोल देंगे कि इंटीजर जो भी इनपुट है ना उसको इंटीजर में कन्वर्ट कर दे। अब देखते हैं, पहले इसको कमेंट कर देते हैं, है ना, इसको हटा देते हैं। अब की बार हमें इंटीजर इनपुट करा रहे हैं, अब इसको print कराते हैं, print मार्क्स, ठीक है। अब यहाँ पे इंटीजर पास कर देते हैं, जैसे कि मार्क्स है हमारे 75, ठीक है। तो 75 print हो गया। और आप ये सोच रहे होंगे कि ये ये भी स्ट्रिंग वैल्यू तो नहीं है, तो मैं आपको प्रूफ कर देता हूँ कि मानो हमारे मार्क्स है, हमें मार्क्स में 20 प्लस करना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा 95, बिल्कुल सही। वैसे ही अगर आपको फ्लोट वैल्यू इनपुट करानी है, अब यहाँ पे फ्लोट लिख देंगे, ठीक है। मानिए इस बार मैं फ्लोट वैल्यू इनपुट कराऊंगा, तो यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ कोई भी फ्लोट वैल्यू, जैसे कि फोर्टीन थर्टीन पॉइंट वन टू, ठीक है। तो अब इसको रन करके देखते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं थर्टीन पॉइंट वन टू था और हमने इसमें ट्वेंटी ऐड कराया तो थर्टी थ्री पॉइंट वन टू दे दिया। तो ऐसे कि हम पाइथन में इनपुट लेते हैं, बहुत सिंपल है यूज़र से इनपुट लेना पाइथन में। तो यही था इस वीडियो के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना। Thanks for watching.